Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक वीडियो लेक्चर article 21 पे, जो कि Constitution Of India में दिया हुआ है। इस पर्टिकुलर article 21 को समझना हमारे लिए कई बार इसलिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि जब हम पहली बार बेयर एक्ट को रीड करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि article 21 कितना ही आसान है, दो लाइन का ये आर्टिकल है और इसकी अंडरस्टैंडिंग हमें ऐसा लगता है कि शुरुआत से ही डेवलप हो गई क्योंकि इसमें यूज किए गए वर्ड्स भी बड़े ईजी हैं। प्रॉब्लम हमें तब आती है जब हम कोई किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं या जब हम कभी टेक्स्ट बुक खोलते हैं Constitution Of India की, तब हमें समझ में आता है कि ये आर्टिकल कितना वाइड है और इसको कितनी बार सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट किया है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपका कॉन्सेप्ट article 21 को लेकर पूरी तरह से क्लियर कर दें। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक को। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Constitution Of India के अंडर में article 21 with 30 plus case laws. आज इस वीडियो लेक्चर में हम 30 प्लस केस लॉज को कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं। किसी भी लीगल टॉपिक को शुरू करने से पहले ये जान लेना जरूरी है what, when and where. तो व्हाट में अगर हम बात करें तो article 21 क्या है, वो एक फंडामेंटल राइट है जो कि गारंटीड है अंडर Constitution Of India. और इसके बारे में दूसरा इंटरेस्टिंग चीज क्या है, दूसरी इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये वाइडली इंटरप्रेटेड है। इतनी बार इसको इंटरप्रेट किया गया है मल्टीपल केस लॉज के द्वारा कि शायद ही कोई और कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल होगा जिसका इंटरप्रिटेशन इतनी बार हुआ हो। अगर बात करें व्हेन की, तो एज सच इसमें कोई हिस्टोरिकल डेवलपमेंट नहीं है, बट चूंकि हम हर टॉपिक में what, when और वेयर देखते हैं इसलिए हम व्हेन को रख रहे हैं। व्हेन में हम एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को कवर करेंगे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब article 21 के बारे में डिस्कस हो रहा था तो एक टॉपिक पे आके फंसी थी और वहां पे एक डिस्कशन हुआ था, लंबा एक डिबेट हुआ था, उसको आज हम कवर करेंगे। और उसके साथ ही साथ वेयर की बात करें तो भाई article 21 कहां दिया हुआ है और Constitution Of India के पार्ट 3 में दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, article 21 को रीड करते हैं। तो article 21 किस बारे में बात करता है? वो बात करता है protection of life and personal liberty की। और यही रीजन जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था, इसको हमें पढ़ के लगता है कि हम यहीं से इस टॉपिक को समझ गए। प्रॉब्लम तब आती है जब हम इसके केस लॉज में जंप करते हैं। तो अगर हम आर्टिकल को रीड आउट करें तो वो आर्टिकल कहता है no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to the procedure established by law. Keywords को देखते हैं। कीवर्ड्स हैं लाइफ, पर्सनल लिबर्टी और प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ। यानी कि अगर हम इस पर्टिकुलर आर्टिकल को बाइफर्केट करें और उसको तीन पार्ट में डिवाइड करें तो वो तीन पार्ट कौन से होंगे? लाइफ, पर्सनल लिबर्टी और प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ। और मैंने आपको जैसा इसकी पिछली स्लाइड में बताया था कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एक बस एक पर्टिकुलर टॉपिक पे आके फंसी थी, वो पर्टिकुलर टॉपिक है यही प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ का।
तो हमने तीन पार्ट पे इस पर्टिकुलर आर्टिकल को डिवाइड किया, लाइफ, पर्सनल लिबर्टी और प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ। और शुरुआत करते हैं हम इससे, प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ से, जो कि मैंने आपको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में बताया था। तो जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली article 21 के बारे में डिस्कस कर रही थी तो उनको इस बात का कंफ्यूजन हुआ कि हम वर्ड यूज कौन सा करें, प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ या ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। चूंकि article 21 इंस्पायर्ड है अमेरिकन constitution से और अमेरिकन constitution फॉलो करता है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को, तो इसीलिए इस बारे में डिस्कशन हुआ। तो चलिए तो जल्दी से समझते हैं प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में फर्क क्या है। तो अगर हम अपनी कॉमन अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए समझने की कोशिश करें तो प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ में जुडिशरी के पास ज्यादा पावर नहीं होती है, लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में जुडिशरी के पास ज्यादा पावर होती है। कैसे, मैं आपको बताता हूं। प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ वाले केस में जो जुडिशरी है वो जो ड्यूली इनैक्टेड लॉ है, जो, जो कि आपके लेजिस्लेचर ने इनैक्ट किया है, उसमें केवल वो ये चेक कर सकती है कि जो वैलिड प्रोसीजर है उस पर्टिकुलर लॉ को इनैक्ट करने का वो फॉलो हुआ है कि नहीं। मगर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के केस में जो लॉ इन क्वेश्चन है उसके बारे में ये चेक किया जा सकता है कि वो आर्बिटरी तो नहीं है, वो फेयर है कि नहीं है, ये पावर जुडिशरी के पास होती है। तो इससे हमने ये समझा कि जो प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ है इसमें जो लेजिस्लेचर के पास ज्यादा पावर है और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में जुडिशरी के पास ज्यादा पावर है। जो प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ है वो एक नैरोअर स्कोप देता है किसी भी लॉ को इंटरप्रेट करने के लिए, लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ एक वाइडर स्कोप देता है। और अगर हम आखिरी में एक लाइन से समझने की कोशिश करें तो अगर हम प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ को फॉलो कर रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये केवल यही पावर होगी कि वो ये चेक कर सकता है कि जो इंप्लीमेंटिंग अथॉरिटी है उस पर्टिकुलर लॉ की, उसके पास ये पावर थी कि नहीं कि वो उस पर्टिकुलर लॉ को इंप्लीमेंट कर पाए। लेकिन अगर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर होगी कि वो ये चेक कर सकता है कि उस लॉ के सारे एस्पेक्ट्स फुलफिल हो रहे हैं कि नहीं, वो नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल को फॉलो कर रहा है कि नहीं, और उसके साथ ही साथ वो ये भी चेक कर सकता है कि जो प्रोसीजर, जो वैलिड प्रोसीजर है वो फॉलो हुआ कि नहीं। तो ये बेसिक डिफरेंस है इन दोनों का, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ और प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ का। लेकिन हमने फॉलो क्या किया, प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ को, और ये हमारे article 21 में ऐड हो गया। आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ेंगे राइट टू पर्सनल लिबर्टी को। तो राइट टू पर्सनल लिबर्टी के अंडर में केस आता है A K Gopalan versus state of Madras का। ये 1950 का केस है। ए के गोपालन जी जो कि एक पॉलिटिशियन थे, उनको 1947 के बाद से मल्टीपल टाइम्स डिटेन किया गया प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट 1950 के अंडर में। इस पर्टिकुलर चीज से परेशान होकर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक केस फाइल किया और उन्होंने बेस बनाया आर्टिकल 19(1) डी को और article 21 को। इनके केस में 6 जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने जजमेंट दिया और जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा वो देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि लिबर्टी का मतलब केवल फ्रीडम है फिजिकल बॉडी का, यानी कि एक बड़ा नैरो स्कोप दिया उन्होंने। उन्होंने बोला कि अगर आप पर्सनल लिबर्टी की बात करें तो ये इसका मतलब है only the freedom of physical body. साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि only a free man can enjoy the rights given under article 19, यानी कि कोई भी आदमी जो फ्री है, only a free man can enjoy the rights of article 19, a man under detention can not enjoy the right under article 19, यानी कि डिटेंशन जो है वो आर्टिकल 19 के अंदर गारंटीड सारे राइट्स को भी टेक अवे कर लेता है। और उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि आर्टिकल 19 एंड 21 आपस में रिलेटेड नहीं है, इनका कोई भी कनेक्शन नहीं है। तो ऐसा हम देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ए के गोपालन के केस में बड़ा ही एक नैरो जजमेंट दिया जिसको बहुत बुरी तरह क्रिटिसाइज भी किया गया। इसके बाद आया Kharak Singh versus state of Uttar Pradesh का केस 1964 में, यानी ए के गोपालन केस के बाद। इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ? इस पर्टिकुलर केस में पिटिशनर को रिलीज किया गया था डकैती के चार्ज से क्योंकि लैक ऑफ एविडेंस था, लेकिन चूंकि उनको रिलीज किया गया उसके बाद उनको हैबिचुअल क्रिमिनल्स के लिस्ट में डाला गया, तो पुलिस बड़े ही ऑड आवर्स में लेट नाइट उनके घर को सर्च करने आ जाती थी, उनको परेशान करती थी, उनको पुलिस स्टेशन बुला के उनसे इंक्वायरीज करती थी। तो इन सब चीज़ों से परेशान होकर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो आपके रेलेवेंट प्रोविजंस थे पुलिस एक्ट उत्तर प्रदेश के उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। साथ ही साथ जो डोमिसिलियरी विजिट्स है, इसका मतलब क्या होता है, जो आपके घर में विजिट करती है पुलिस या आपके घर से रिलेटेड जो विजिट है या सर्च करते हैं, इसको हम कहते हैं डोमिसिलियरी विजिट्स। हैबिचुअल क्रिमिनल्स के घर पे जो डोमिसिलियरी विजिट्स होती थी उसको भी सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया पिटिशनर के क्लेम को जो कि है राइट टू प्राइवेसी का, यानी कि राइट टू प्राइवेसी के लिए जो सुप्रीम कोर्ट में खड़क सिंह जी ने जो राइट टू प्राइवेसी का क्लेम किया था उसको सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया और साथ ही साथ कहा कि right to privacy is not guaranteed as a fundamental right in the constitution. यानी कि खड़क सिंह के केस में सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कहा कि जो राइट टू प्राइवेसी है वो फंडामेंटल राइट नहीं है। इसके बाद आता है Maneka Gandhi versus Union of India का केस जो कि 1978 का है, जो कि बहुत ही माइटी केस है। इस पर्टिकुलर केस ने पूरा लैंडस्केप बदला था हमारे आर्टिकल 21 का और कॉन्स्टिट्यूशन का। तो पिटिशनर जो थी मेनका गांधी, आ, उनके पासपोर्ट को सीज करने का ऑर्डर दिया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, किस बेस पे? पब्लिक इंटरेस्ट के बेस पे। तो इस बात से नाराज होकर वो सुप्रीम कोर्ट गई और उन्होंने इस पर्टिकुलर ऑर्डर को चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट ने, जैसा मैंने आपको कहा, कॉन्स्टिट्यूशनल लैंडस्केप ही बदल दिया पूरे के पूरे आर्टिकल 21 का। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा, जैसा अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऐड किया कि जो भी प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ हम चेक करेंगे उसके साथ ही साथ ये भी देखा जाएगा कि जो लॉ है वो आर्बिट्ररी और इरेशनल नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने ए के गोपालन का केस, जो हमने पॉलिटिशियन का केस पढ़ा था, उसको ओवर रूल कर दिया, यानी उसको उसमें दिए गए कोई भी ऑब्जर्वेशन अब स्टैंड नहीं करेंगे। इसके साथ ही साथ आर्टिकल 21 को वाइडेस्ट एम्पलीट्यूड में काउंट किया जाएगा, ऐसा भी सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी। और साथ ही साथ कहा कि आर्टिकल 21 जो है वो वैरायटी ऑफ राइट्स को कवर करेगा। उसके साथ साथ और क्या उन्होंने बताया, उसके साथ साथ उस जजमेंट में आया कि कोई भी law just, fair and reasonable होना चाहिए, यानी वो प्रिंसिपल फॉलो करना चाहिए जस्ट, फेयर एंड रीजनेबल का, और साथ ही साथ फुलफिल करना चाहिए प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस का। इसके साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जो article 21 है वो कंट्रोल किया जाएगा आर्टिकल 19 और 41 के थ्रू, जो कि एक गोल्डन ट्रायंगल है, इसको हम पढ़ते हैं, यानी कि article 21, 19 और 14 तीनों आपस में इंटर रिलेटेड है। आर्टिकल 19 और 21 चेक होगा आर्टिकल 41 के द्वारा, यानी इक्वालिटी ऑफ लॉ और फ्रीडम के राइट्स को article 21 का लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी से रिलेट किया, यानी कि ये तीनों के तीनों राइट्स जो हैं, आर्टिकल आर्टिकल जो हैं वो आपस में इंटर रिलेटेड है, इंटरकनेक्टेड है। और यहाँ जो सबसे बड़ी जो डेफिनेशन आई वो ये थी कि not merely confined to physical existence, यानी कि article 21 जो है वो केवल फिजिकल एग्जिस्टेंस के बारे में बात नहीं करता है, it talks about live with human dignity, वो ह्यूमन डिग्निटी के साथ रहने की बात करता है। तो ये हमने पढ़ा पर्सनल लिबर्टी के केस में। मेनका गांधी के केस ने खड़क सिंह और ए के गोपालन के केस को ओवररूल किया और साथ ही साथ नए डायमेंशंस दिए article 21 के। इसके बाद एक और केस है Francis Coralin versus Union Territory of Delhi, ये 1981 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो राइट टू लिव है ये लिमिटेड नहीं है केवल एनिमल एग्जिस्टेंस के, it is more than physical survival, यानी फिजिकल सर्वाइवल से बढ़ के है ये। ये इसका मतलब ये नहीं कि आपको केवल जीने का अधिकार मिल गया तो आप एनिमल एग्जिस्टेंस की तरह जैसे एक जानवर जी रहा है वैसे जिएंगे। आप मोर देन एनिमल एग्जिस्टेंस, आपके फिजिकल सर्वाइवल से ज्यादा आपके कंफर्ट और बाकी चीजों के लिए जो राइट्स आपको जरूरी है उन पे बात करिए। तो ये हमने पढ़ा पर्सनल लिबर्टी के बारे में। तो चलिए अब देखते हैं राइट टू लाइफ को। तो राइट टू लाइफ में बहुत ज़्यादा केसेस हैं, बहुत ज़्यादा बार उसको इंटरप्रेट किया गया, क्योंकि लाइफ का जो डायमेंशन है उसको एक्सप्लोर करने का हर बार एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। तो कुछ हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं, इनको हम देखते हैं, जैसे कि राइट टू प्राइवेसी जो कि पुट्टास्वामी केस में आया, राइट्स ऑफ चाइल्ड जो कि बचपन बचाओ आंदोलन केस में आया, राइट टू स्पीडी ट्रायल जो कि हुसैन आरा खातून केस में आया, उसके बाद राइट टू डाई के केस पे जजमेंट दिया जियान कौर केस में, उसके बाद आया राइट टू लाइवलीहुड जो कि ओगला टेलिस केस में आया, उसके बाद एडल्ट्री को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया, वो भी article 21 के अंडर में, वो जोसेफ शाइन केस में हुआ। उसके बाद राइट टू हेल्थ जो कि हमने परमानंद कटारा के केस में देखा। तो अब राइट टू लाइफ को हम समझते हैं जो कि article 21 में डिफाइंड है कि कितने मल्टीपल डायमेंशंस में सुप्रीम कोर्ट ने मल्टीपल केस लॉस के द्वारा उसको इंटरप्रेट किया है। तो पहला केस आता है राइट टू लाइफ में justice K S Puttaswamy versus Union of India, जिसको आधार केस भी कहा जाता है। ये बात करता है राइट टू प्राइवेसी की। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो हमने खड़क सिंह का केस पढ़ा और एक एमपी शर्मा जी का भी केस था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने ओवर रूल किया। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि right to privacy is a fundamental right and protected under article 21, यानी कि राइट टू प्राइवेसी जो है वो एक फंडामेंटल राइट है और वो article 21 के अंडर प्रोटेक्टेड है। इसके साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ आधार को अपहेल्ड किया। इसमें जस्टिस के एस पुट्टास्वामी ने कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ आधार को चैलेंज किया था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया, लेकिन कुछ प्रोविजंस को उन्होंने स्ट्रक डाउन किया जो आधार से रिलेटेड थे। इसके बाद केस आता है Ogla Tellis versus Bombay Municipal Corporation का, ये 1986 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी थी राइट टू लाइवलीहुड की और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था right to life includes right to livelihood also.
अगला केस है Navtej Singh Johar versus Union of India का 2019 का ये केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने होमोसेक्सुअल एक्ट्स को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया था। इसके बाद केस आता है M H Hoskote versus state of Maharashtra का, जो कि 1978 का केस है, जो बात करता है फ्री लीगल एड की। जैसा कि हमें पता है इसके बाद आया था हुसैन आरा खातून का केस, जिसमें कहा जाता है कि फ्री लीगल एड को पहली बार इंप्लाई किया गया था। खैर, इसमें एपेक्स कोर्ट ने कहा था कि right to free legal aid जो है वो right to life and personal liberty के अंडर आता है। और केसेस को देखते हैं। अगला केस है सुचित्रा श्रीवास्तव वर्सेस चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन 2010 का केस है। इसमें आपके रिप्रोडक्टिव चॉइसेस को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी थी। एपेक्स कोर्ट ने क्या हेल्ड किया था इसमें? Decision to produce child is included in article 21। इसके बाद केस आता है Parmanand Katara versus Union of India 1989 का केस। ये बात करता है राइट टू हेल्थ की। इसमें एपेक्स कोर्ट ने क्या हेल्ड किया? उन्होंने बोला कि doctors are obliged to extend medical assistance to injured without asking of legal formalities, यानी कि लीगल फॉर्मेलिटीज को लेके डॉक्टर्स वेट नहीं करेंगे, they are bound to provide the medical assistance to the injured. अब हम पढ़ेंगे राइट टू लाइफ के अंडर में केसेस जो कि हैं रिलेट करते हैं क्लीन एनवायरनमेंट से। जैसा कि हमको पता है कि एमसी मेहता जी के कई केसेस हैं जो राइट टू एनवायरनमेंट को लेके आते हैं, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट केसेस हैं जो आपको पढ़ने चाहिए। 1985 का ये पहला केस, इस केस में जो मसूरी में लैंड माइनिंग हो रही थी उसको लेके ये केस था। सेकेंड केस आया MC Mehta versus Union of India का, जो कि श्रीराम फूड फर्टिलाइजर केस था, जिसमें हजार्डियस वेस्ट को डंप किया जा रहा था। इसके बाद 1996 में आया Indian Council for Enviro Legal Action, जिसमें पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल को लाया गया। और जो हमारा चौथा केस है वो है आपका वेलोर सिटीजन्स वेलफेयर फोरम, इसमें भी पॉल्यूटर्स पे प्रिंसिपल को इंप्लाई किया था सुप्रीम कोर्ट ने। इसके बाद हमारे पास और भी कई केसेस हैं, जैसे कि Chameli Singh versus state of Uttar Pradesh 1996 का, ये राइट टू शेल्टर की बात करता है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या हेल्ड किया था कि right to shelter is a fundamental right under article 21। और जैसा मैंने आपको पहले बताया था Hussain Ara Khatoon versus state of Bihar 1979 का जो ये केस है, ये बात करता है स्पीडी ट्रायल की, और उसमें लीगल एड के प्रिंसिपल को भी कवर किया गया था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि स्पीडी ट्रायल जो है वो एक फंडामेंटल राइट है अंडर आर्टिकल 21। इसके बाद हमारे पास केस आता है बचपन बचाओ आंदोलन वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 2011 का। ये बात करता है चाइल्ड राइट्स की। चाइल्ड राइट्स जिसमें एपेक्स कोर्ट ने हेल्ड किया था कि sexual, physical and emotional abuse of children detained in circus is violation of article 21। इसके बाद आता है हमारे पास केस जियान कौर का। जियान कौर के केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था? Right to life does not include right to die. ये केस हुआ था राइट टू डाई पे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये रूलिंग दी कि राइट टू लाइफ जो है वो राइट टू डाई को इंक्लूड नहीं करेगा, यानी आपके पास राइट टू डाई यानी सुसाइड करने का कोई राइट आपके पास नहीं है। उसके बाद आता है People's Union for Democratic Rights versus Union of India 1982 का ये केस है। ये बात करता है मिनिमम वेजेस की। इसमें एपेक्स कोर्ट ने क्या हेल्ड किया था? इसमें एपेक्स कोर्ट ने ये बोला था कि non payment of minimum wages is violation of article 21। ये सब हम पढ़ रहे हैं आर्टिकल, ये सब हम पढ़ रहे हैं राइट टू लाइफ के अंडर में।
यानी कि ये इतने सारे इंटरप्रिटेशंस दिए सुप्रीम कोर्ट ने राइट टू लाइफ को लेके। इसके बाद अगला केस आता है प्रेम शंकर वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन 1980 का केस है। ये राइट अगेंस्ट हैंडकफिंग पे बात करता है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हैंडकफिंग प्राइमा फेसाई यानी इन द फ़र्स्ट इंस्टेंस गलत है, इनह्यूमन है, आर्बिट्ररी है और अनरीजनेबल है। हैंडकफिंग कर सकती है पुलिस, लेकिन कब कर सकती है? जब clear and present danger of escape present हो, यानी कि अगर पुलिस को लगे कि ये clear and present danger of escape है जो हमारा क्रिमिनल है उसका, तो वो हैंडकफिंग कर सकती है, otherwise it is inhuman, arbitrary and unreasonable. इसके बाद हमारा अगला केस आता है Murli S Devra versus Union of India 2002 का, जो कि बात करता है ban on smoking in public places पे। इसमें एपेक्स कोर्ट ने डायरेक्ट किया तो गवर्नमेंट है उसको इशू करने को कहा ऑर्डर्स को, ताकि वो पब्लिक प्लेसेस में जो स्मोकिंग है उसको बैन कर सके। ऐसा उन्होंने क्यों कहा? जब सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि एक एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है किन पे, नॉन स्मोकर्स पे, जो कि पब्लिक प्लेस में होते हैं। इसके बाद केस आता है Joseph Shine versus Union of India का, ये 2018 का केस है। ये बात करता है ऑफेंस ऑफ अडल्ट्री को लेके, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया था। एपेक्स कोर्ट ने क्या किया, स्ट्रक डाउन किया था सेक्शन 497 इंडियन पीनल कोड का, और ये कहा था कि ये वायलेटिव है किसको, right to dignity and hence infringed article 21, यानी कि ये वायलेटिव है वुमेन्स का राइट टू डिग्निटी को और ये इन्फ्रिंज कर रहा है इसीलिए article 21 को। इसके बाद हम पढ़ेंगे Neeraj Chaudhary versus state of Madhya Pradesh, जो कि 1984 का केस है। ये बात करता है बॉन्डेड लेबर की। इसमें क्या हुआ था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी थी कि bonded labour should be identified and rehabilitated, यानी बॉन्डेड लेबर के जो राइट्स है उसको सुप्रीम कोर्ट ने इसमें इंटरप्रेट किया था। इसके बाद आता है Kishore Singh versus state of Rajasthan 1981 का। इसमें जो थर्ड डिग्री मेथड है, जो कि पुलिस कस्टडी में जो यूज की जाती है, ये बड़ा कॉमन टर्म है, हम सब जानते हैं इसको, इसको सुप्रीम कोर्ट ने वायलेटिव ऑफ article 21 बताया था कि थर्ड डिग्री मेथड यूज करना गलत है। इसके बाद आता है Deena versus Union of India 1983 का केस, जिसमें हैंगिंग बाय रोप, ये बात मैं कर रहा हूं डेथ पेनाल्टी की, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दी थी कि जो हैंगिंग बाय रोप है that is not violative of article 21, यानी कि जो फांसी की सजा दी जाती है इसमें रस्सी से टांगा जाता है, वो वायलेटिव ऑफ article 21 नहीं है। इसके बाद हमारे पास कुछ केसेस है कस्टोडियल टॉर्चर के। तो कस्टोडियल टॉर्चर में हमारे पास जो केस है वो है Nilabati Behera versus state of Orissa, 1993 का ये केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कंपनसेशन अवार्ड किया था। किसको अवार्ड किया था? डिजीज की फैमिली को, जो पुलिस कस्टडी में मरा था, यानी कि ये कस्टोडियल टॉर्चर के अंडर में आया। उसके बाद केस आता है DK Basu versus state of West Bengal का, जो 1997 का केस है। इसमें एपेक्स कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस को लेट डाउन किया था जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को फॉलो करना है ड्यूरिंग अरेस्ट एंड डिटेंशन। और इसके बाद यानी इससे पहले 1994 में एक केस आता है Joginder Kumar versus state of Uttar Pradesh का, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस को दिया था किसकी, अरेस्ट ऑफ अ पर्सन किसके। इसके बाद केस आता है Joginder Kumar versus state of UP का 1994 का, जिसमें एपेक्स कोर्ट ने लेट डाउन किया था गाइडलाइंस को किस चीज के लिए, arrest of a person during investigation को। तो हमने ये कुछ केसेस को पढ़ा। इसके बाद हमारा अगला जो कुछ सीरीज ऑफ केसेस हैं वो है Vishaka versus state of Rajasthan. जैसा हम सब जानते हैं कि विशाखा गाइडलाइंस रिलीज करी थी, इसमें ये था case prevention of sexual harassment का, जिसमें एपेक्स कोर्ट ने विशाखा गाइडलाइंस को रिलीज किया। किस बारे में थी वो? Prevent of sexual harassment of a women at work place, यानी वुमेन एट वर्क प्लेस को सेक्सुअल हरासमेंट से प्रिवेंट करने के लिए विशाखा गाइडलाइंस को रिलीज किया गया था। ये बहुत वाइडली फॉलो भी होती हैं। इसके बाद आया case Rudal Shah versus state of Bihar 1983 का, जिसमें compensation for violation of article 21 के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने बात करी, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो एपेक्स कोर्ट है। इसके बाद केस आता है Rudal Shah versus state of Bihar का 1983 का, जिसमें एपेक्स कोर्ट ने बात किया compensation for violation of article 21, यानी कि article 21 जो मैंने अभी आपको जितने केसेस में बताया इतनी बार इंटरप्रेट हुआ है, अगर इसमें कहीं पे भी वायलेशन होता है article 21 का तो कंपनसेशन का एक प्रोविजन दिया। और एपेक्स कोर्ट ने यह कहा कि कोर्ट्स के पास ये पावर है कंपनसेशन अवार्ड करने के लिए in appropriate cases of violation of article 21। जो अप्रोप्रिएट केसेस होंगे उसमें कोर्ट्स जो हैं वो कंपनसेशन अवार्ड कर सकती हैं। उसके बाद हमारे पास अगला जो दो केसेस हैं वो है national legal service authority versus union of India 2011। ये बात करता है सेल्फ डिटर्मिनेशन ऑफ जेंडर की। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या हेल्ड किया? इसमें सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया that self determination of gender is a part of personal liberty guaranteed under article 21। इसके बाद हम पढ़ेंगे सुनील बत्रा वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन 1980 का केस। ये केस था keeping under trials with convicts को लेके, यानी कि आपको जैसे पता होगा अगर आपने कभी जेल विजिट करी होगी, अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं, आपने इंटर्नशिप के द्वारा कभी जेल विजिट करी तो आपने देखा होगा कि अंडर ट्रायल और जेल के प्रिजनर्स, अंडर ट्रायल और कन्विक्ट जो होते हैं उनको अलग रखा जाता है। तो ये केस उसी से रिलेटेड है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया था कि अंडर ट्रायल और कन्विक्ट जो है वो ए, उनको एक साथ रखना ऑफेंड करता है article 21 को। अंडर ट्रायल कौन होता है? जिनका केस अभी चल रहा है, और कन्विक्ट्स कौन है? जिनको सजा हो चुकी है। दोनों को ही जेल में रखा जाता है लेकिन अलग रखा जाना चाहिए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने रूलिंग दिया। तो ये थे कुछ केसेस जो हमने पढ़े राइट टू लाइफ के अंडर में, जो कि दिया हुआ है article 21 में, और हमने समअप किया article 21 को, जिसमें हमने शुरुआत में पढ़ा right to life, then right to personal liberty and then procedure establish by law. सबसे पहले हमने देखा कि प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में क्या फ़र्क है। इसके बाद हमने देखा कि पर्सनल लिबर्टी के हमारे क्या लैंडमार्क केसेस हैं और उसको कैसे मेनका गांधी के केस में पुराने कुछ केसेस को ओवर रूल करके एक बहुत ही ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल लैंडस्केप ही बदल दिया था सुप्रीम कोर्ट ने। और उसके बाद हमने देखा राइट टू लाइफ के अंडर में मल्टीपल केसेस को कैसे अलग अलग डायमेंशंस को राइट टू लाइफ के अंडर में सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रेट किया। आई होप ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। Thank you very much.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।